नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Lokendra Mishra और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज से हम शुरू कर रहे हैं SCIENCE AND TECHNOLOGY की एक नई सीरीज और इस सीरीज में हम बात करेंगे UPSC GS paper 3 mains, UPPCS GS paper 3 mains और साथ ही साथ प्रीलिम्स के लिए भी SCIENCE AND TECHNOLOGY के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो किसी भी चीज़ को पढ़ने से पहले सबसे पहले हमें ये जानना चाहिए कि जो हम पढ़ने जा रहे हैं उसका सिलेबस क्या है। बात करें UPSC की या फिर यूपीपीसीएस की, तो gs paper 3 के अंदर अगर हम बात करें तो एक सेगमेंट आता है SCIENCE AND TECHNOLOGY का। तो सबसे पहले चलिए हम देखते हैं कि हमें क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है इस पूरे सीरीज में, और फिर लगभग 20 से 25 वीडियोस के में ये सारे टॉपिक्स जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और सिर्फ प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बल्कि आप मेंस में भी आंसर राइटिंग कर सकें उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूरी लेक्चर सीरीज डिजाइन की गई है। तो चलिए सबसे पहले मैं बात करता हूं कि सिलेबस क्या है। आपकी स्क्रीन पे 3 पॉइंट दिख रहे होंगे और यही 3 पॉइंट UPSC के gs paper 3 के सिलेबस में है। और अगर हम बात करें प्रीलिम्स की, तो प्रीलिम्स में केवल एक चीज़ लिखी जाती है, वो है जनरल साइंस। जनरल साइंस का मतलब क्या है? फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, जो आपने क्लास टेंथ तक पढ़ी है वही आपको याद रखना है, ठीक है। उसके साथ साथ ये जो gs paper 3 में सिलेबस है, UPSC में यहाँ से भी प्रीलिम्स के क्वेश्चंस बनते हैं, कुछ करंट अफेयर से रिलेट करके और कुछ स्टैटिक पोर्शन से। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं सिलेबस क्या है gs paper 3, UPSC और UPPCS. Science and technology developments and applications, उसके बाद है developments and applications in everyday life, फिर है एंड इन नेशनल सिक्योरिटी, भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा में, भारत की नेशनल सिक्योरिटी में SCIENCE AND TECHNOLOGY का क्या रोल है ये हमें समझना पड़ेगा। SCIENCE AND TECHNOLOGY एक ऐसा सब्जेक्ट है कि इसकी इंपॉर्टेंस आपको हर एक फील्ड में दिखेगी। आपके ज़िंदगी का कोई ऐसा पहलू नहीं है जिसमें SCIENCE AND TECHNOLOGY इन्वॉल्व नहीं हो। कैसे इन्वॉल्व होगा ये सारी चीज़ें हमें समझनी पड़ेंगी इसी पूरे सीरीज में, क्योंकि UPSC में ऐसा प्रश्न आ चुका है। मैं मेंस का क्वेश्चन भी आपके साथ डिस्कस करूंगा कि कैसे प्रश्न पूछे गए हैं अब तक। चलिए उसके बाद है India, India's science and technology policy, Bharat की SCIENCE AND TECHNOLOGY की नीति क्या है। फिर हम बात करेंगे achievement of Indians in science and technology, indigenization of technology, development of new technology and transfer of technology dual and critical use. Dual and critical use technology क्या है उनके बारे में हम पढ़ेंगे। फिर हम बात करेंगे तीसरा जो पॉइंट है वो है awareness in field of ICT. ICT का मतलब होता है information and communication technology. We will discuss that topic. उसके बाद हम बात करेंगे स्पेस टेक्नोलॉजी की।
स्पेस टेक्नोलॉजी वर्ल्ड के लेवल पे, इंडिया के लेवल पे, उसकी अच्छाई क्या है, उसमें इश्यूज एंड कंसर्न्स क्या हैं, चैलेंजेस क्या हैं, उन चैलेंजेस से कैसे हम बाहर निकल सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में, नैनोटेक क्या होता है, नैनो मटीरियल्स क्या होते हैं, ठीक है, ये सब पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे माइक्रोबायोलॉजी के बारे में। इसी में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है बायोटेक्नोलॉजी। बायोटेक्नोलॉजी का एक बहुत बड़ा हिस्सा एग्रीकल्चर से भी जुड़ेगा, उसके साथ ही साथ बायोटेक्नोलॉजी का एक बहुत बड़ा हिस्सा हमारे जनरल साइंस से भी जुड़ता है, और जो इश्यूज रिलेटिंग टू आईपीआर है ये पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे डिजिटल राइट्स के बारे में। ये तो कुल मिलाकर मैंने बात की कि सिलेबस में क्या-क्या पॉइंट्स हैं। अब हम बात करते हैं कि कैसे इस पूरे टॉपिक को हम कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम जो बात करेंगे वो बायोटेक्नोलॉजी के बारे में बात करेंगे। बायोटेक्नोलॉजी पे लगभग तीन वीडियोस आ सकती हैं, तीन से चार वीडियो, और इस तीन से चार वीडियो में देखिए इसमें क्या करना है, हमें अलग-अलग तरह से डिवाइड करके पढ़ना है। जैसे आप समझिए achievement of Indians in science and technology, इस टॉपिक के अंतर्गत, इस टॉपिक में अगर हम बात करें क्या-क्या चीज़ें पढ़नी होंगी, तो बहुत सारी चीज़ें इस एक टॉपिक के अंदर पढ़नी है। जैसे इंडियंस का योगदान क्या है SCIENCE AND TECHNOLOGY के फील्ड में, जो भारत के साइंटिस्ट हुए हैं उनका योगदान क्या है, तो उन साइंटिस्ट के बारे में पढ़ना, उन साइंटिस्ट के योगदान के बारे में पढ़ना, कोई थ्योरीज प्रोपाउंड की गई हो उसके बारे में पढ़ना, कुछ, अ, रिसर्च हुए हों, कुछ डिस्कवरीज, कुछ इन्वेंशंस जो कि इंडियंस के द्वारा किए गए हों, ये सारे टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं। लेकिन ये टॉपिक्स याद करने वाले टॉपिक भी हो सकते हैं, जिनमें आपको साइंटिस्ट के बारे में पढ़ना है तो बहुत ज़्यादा उसकी चिंता नहीं करनी है। जो चिंता करनी है वो जो कॉन्सेप्चुअल पॉइंट्स हैं जो कि प्रीलिम्स में भी पूछे जा रहे हैं और साथ ही साथ मेंस में भी पूछे जा रहे हैं, उन पर हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे बायोटेक्नोलॉजी की। अब बायोटेक्नोलॉजी को पढ़ने के लिए, बायोटेक्नोलॉजी को समझने के लिए सबसे पहले हमें बायोलॉजी के कुछ कॉन्सेप्ट समझने पड़ेंगे। खास तौर पे हमें सेल्स के बारे में समझना पड़ेगा। तो बायोटेक जो है वो हमारा सबसे पहला टॉपिक होगा, बायोटेक्नोलॉजी। इस टॉपिक को पढ़ने के लिए हमें कुछ बेसिक चीजें समझनी होंगी, जैसे सेल्स के बारे में समझना होगा, कोशिका क्या है। तो इस पे मैंने पहले ही एक वीडियो बनाया है, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप उसको एक बार जरूर देख लीजिएगा। फिर भी थोड़ी बहुत बात हम सेल्स की कर लेते हैं इस वीडियो में, उससे कोई नुकसान नहीं होना है। और थोड़ी सी जानकारी अगर सेल्स की हो जाएगी, आज मैं आपको इस वीडियो में उस लेवल पर ले जाके छोड़ूंगा जहां से मेंस के बायोटेक्नोलॉजी वाला जो सेगमेंट है उसको हम अच्छे से समझ पाए। उसको समझने के लिए सबसे पहले हम समझते हैं सेल्स के बारे में। सेल्स के बारे में जो बेसिक सी जानकारी आप सबको पता है वो ये है कि cell is functional and structural unit of life, जीवन की कार्यात्मक और संरचनात्मक इकाई है, हिंदी में अगर कहें तो। तो सबसे पहली चीज आ रही है फंक्शनल, और दूसरी चीज जो आ रही है वो आ रही है स्ट्रक्चरल।
Structural and functional. Function का मतलब क्या है? हमारा शरीर, हमारे शरीर में बहुत सारे अंग हैं, उन सारे अंग का कुछ ना कुछ काम है, स्पेसिफिक वर्क्स हैं उनके जिसके लिए वो डिजाइंड है। अब वो काम कैसे कर रहा है, एक अंग जैसे आपका हार्ट है तो आपका हार्ट कैसे काम कर रहा है उसको समझना है। उससे पहले हमें यह समझना होगा कि उसकी जो बेसिक यूनिट है वो कैसे काम करती है। सेल्स के लेवल पर जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं, जो भी एक्शंस होते हैं जिससे कि एनर्जी जनरेट होती है, उसी से पूरे बॉडी को एनर्जी मिलती है। तो सेल्स जो हैं इनका फंक्शन क्या होता है और इसका स्ट्रक्चर में क्या योगदान है। हमारा, आपका, सबका एक स्ट्रक्चर है, हर एक व्यक्ति का, हर एक वस्तु का एक स्ट्रक्चर है। जब हम लाइफ वाली चीज़ों की बात करते हैं, लिविंग बींग्स की बात करते हैं या लिविंग थिंग्स की बात करते हैं, तो उनका स्ट्रक्चर कैसे बना। जो बेसिक चीज़ है वो है स्ट्रक्चर में सेल। एक साथ कई सारे सेल्स जुड़ते चले जाएंगे तो फिर एक टिश्यू बनेगा और उन टिश्यूज़ को कई सेम तरह के टिश्यूज़ इकट्ठे होंगे तो फिर क्या होगा, ऑर्गन बनेगा, एक ऑर्गन सिस्टम बनेगा। टिश्यूज़ और सेल्स पे वीडियो मैंने पहले ही बना चुका हूं, आप उसको देख लीजिएगा। फिर भी मैंने कहा है कि थोड़ी बहुत बातें हमें समझनी पड़ेंगी, तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि सेल का जो आउटर कवर होता है वो क्या है। आप समझिए, ये एक सेल है, ये एक सेल है। अब इस सेल में ये जो आउटर कवरिंग आपको दिख रही है ना, ये जो आउटर कवरिंग आपको दिख रही है, ये इसकी बात हम करते हैं। सबसे पहले बात समझिए कि आउटर कवरिंग किस में होगी। एक सेल के अंदर ये जो इंटरनल अंदर वाला आपको हिस्सा दिख रहा है, इसको हम कहते हैं सेल मेम्ब्रेन। क्या कहेंगे इसको? इसको कहेंगे सेल मेम्ब्रेन। लेकिन इस सेल के बाहर वाले हिस्से को जो आउटर कवर है उसको हम कहते हैं सेल वॉल। अब सेल वॉल किसमें मौजूद होगा? तो बेसिक बात है, सेल वॉल हमेशा प्लांट्स में मौजूद होता है, एनिमल्स में सेल वॉल की जरूरत नहीं पड़ती है। Cell wall provides support to the plant cell, plant cell को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। और ये आउटर कवर है तो ये हार्ड भी होता होगा। तो आप कह सकते हैं कि जो स्टिफनेस है, जो हार्डनेस है एक एनिमल सॉरी एक प्लांट सेल की, वो कौन दे रहा है? वो आउटर कवर दे रहा है, जिसको हम सेल वॉल के नाम से जान रहे हैं। अब जो आपको इंटरनल दिख रहा है सेल मेम्ब्रेन, इसको हम एक और नाम से जानते हैं और ये जो नाम है ये है plasma membrane. Plasma membrane, plasma membrane क्या है? ये जो इंटरनल आपको बाउंड्री दिख रही है, इस बाउंड्री को हमने नाम दिया है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। हमने मतलब साइंटिस्ट ने, तो इसको सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन कह सकते हैं। अब एक प्रश्न उठता है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन बना कैसे है? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है वो बना है फॉस्फोलिपिड से। फॉस्फोलिपिड, आपको याद रखना है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन का जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वो है फॉस्फोलिपिड। अब ये कैसे बनता है इसके बारे में थोड़ा सा हम समझते हैं। जैसे आप समझिए, ये है एक स्ट्रक्चर मैं बनाता हूं इसका, ये जो आपको दो बार्स दिखाई दे रहे हैं, ये बार्स और कुछ नहीं बल्कि प्रोटीन है। ये क्या है? प्रोटीन है, यह है प्रोटीन। और इसके अंदर, इसके अंदर ये है फॉस्फोलिपिड। फॉस्फोलिपिड मतलब आप कह सकते हैं कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसे बना है, तो प्रोटीन के दो लेयर्स के बीच में फॉस्फोलिपिड है और इसी को हम कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर आप समझ रहे हैं, सबसे ऊपर और सबसे नीचे प्रोटीन का एक लेयर है, प्रोटीन का एक लेयर है। आप समझिए कि ये हाथ प्रोटीन है और ये हाथ प्रोटीन है, और इस प्रोटीन के लेयर के बीच में जो चीज़ें हैं उसको हम कहते हैं फॉस्फोलिपिड। तो पूरा का पूरा प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसे बना है? प्रोटीन प्लस फॉस्फोलिपिड से मिलकर, फॉस्फोलिपिड और प्रोटीन से मिलकर ये बना है। एक तो ये समझ गए। अब देखिए, हमें जो बायोटेक्नोलॉजी कवर करनी है इसके लिए हमें जो चीज़ें समझनी होंगी वो समझना होगा न्यूक्लियस के बारे में। लेकिन उसके पहले हम एक और ऑर्गेनेल की बात करते हैं जिसको हम कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में समझिए। माइटोकॉन्ड्रिया को हम कहते हैं power house of cell. Power house का मतलब है कि जहां से एनर्जी हमें मिलती हो, जहां पर एनर्जी का जनरेशन होता हो। तो पावर हाउस ऑफ सेल किसको कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को। जो भी सेल में एक्शंस हो रहे हैं, सेल में जो भी फंक्शंस हो रहे हैं, उसके लिए जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वो कहाँ से एनर्जी मिल रही है? माइटोकॉन्ड्रिया से। और माइटोकॉन्ड्रिया से जो एनर्जी मिलती है वो हमें मिलती है एटीपी के फॉर्म में, जिसको हम बोलते हैं एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। आप लिख सकते हैं एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। अब ये जो एटीपी में हमें एनर्जी मिली है, इसी से सेल्स के सारे फंक्शंस चल रहे हैं, सारे जो भी, अ, सेल में जो भी क्रियाएं हो रही हैं उसके लिए जो एनर्जी मिल रही है वो इस माइटोकॉन्ड्रिया से मिल रही है। आगे बढ़ने से पहले हम सबसे पहले एक बार माइटोकॉन्ड्रिया के स्ट्रक्चर के बारे में भी समझ लेते हैं। जैसे आप समझिए ये है माइटोकॉन्ड्रिया, इसके अंदर इसका स्ट्रक्चर कैसे होगा देखिएगा। ये हो गया माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर। अब इसमें यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया है इसको हम बोलते हैं एमडीएनए। एमडीएनए का मतलब क्या हुआ? माइटोकॉन्ड्रिया का डीएनए। डीएनए के बारे में हम आगे पढ़ेंगे और बायोटेक्नोलॉजी में सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है डीएनए। और उन सारी चीज़ों को समझने के लिए पहले हम यहाँ पर कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं, जिसके लिए पहले ही मैंने एक वीडियो बनाया है साइंस, जो जनरल साइंस में बायोलॉजी का, वो वीडियो मैं पिन कर दूंगा, देख लीजिएगा। अब ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसके ऊपर भरा होगा, इस लिक्विड को हम क्या बोलते हैं? मैट्रिक्स बोलते हैं, इसको हम मैट्रिक्स बोलते हैं। और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एक डीएनए प्रेजेंट होता है जिसको हम क्या बोलते हैं? माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए।
डीएनए आज, आज तक आपने पढ़ा होगा कि न्यूक्लियस में मिलता है, लेकिन न्यूक्लियस के अलावा माइटोकॉन्ड्रिया में भी डीएनए पाया जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए, एमडीएनए कहते हैं। ये देखिए, ये जो ऐसे निकला हुआ है ना, इसको हम क्रिस्टी बोलते हैं। क्रिस्टी जो नुकीला है उसको हम क्रिस्टी बोलते हैं। अब ये समझाया सिर्फ इसलिए गया है क्योंकि आगे जब हम SCIENCE AND TECHNOLOGY में बढ़ेंगे तो आपको एक टॉपिक मिलेगा जिसमें कि हमें माइटोकॉन्ड्रिया के डीएनए की ज़रूरत पड़ेगी, माइटोकॉन्ड्रिया के डीएनए के बारे में समझना पड़ेगा। तो सिर्फ एक बात आपको याद रखनी है कि माइटोकॉन्ड्रिया के पास भी डीएनए होता है, जिसे हम माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए के नाम से जानते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं प्लास्टिड के बारे में। प्लास्टिड्स क्या होती हैं इसके बारे में समझते हैं। सेल ऑर्गेनेल में मैंने आपको बताया कि ये सेल है और इस सेल के अंदर क्या होता है, साइटोप्लाज्म होता है और इस साइटोप्लाज्म में सारे ऑर्गेनेल सस्पेंडेड होते हैं, मतलब होते हैं, पड़े होते हैं। इस साइटोप्लाज्म में बहुत सारे ऑर्गेनेल्स हैं जिनमें कि अगला, अगला ऑर्गेनेल जो हम पढ़ने वाले हैं वो है प्लास्टिड। प्लास्टिड्स क्या होते हैं इसके बारे में समझ लेते हैं। देखिए, प्लास्टिड जो है ये एक सेल ऑर्गेनेल है। सेल ऑर्गेनेल मतलब कोशिका का एक अंग है। अब ये प्लास्टिड में ही क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, ये सब आपने नाम सुने होंगे, ये इसी में प्रेजेंस, प्रेजेंट होते हैं और इन्हीं की वजह से प्लांट्स में कलर आता है। जो फूड का कलर है, जैसे पत्ती का कलर हरा है, तो लीव्स का कलर जो ग्रीन है वो क्यों है? क्योंकि उसमें एक पिगमेंट पाया जाता है जिसको हम किस नाम से जानते हैं, क्लोरोफिल के नाम से। ये बेसिकली क्या है, क्रोमोप्लास्ट और क्लोरोप्लास्ट, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो देखिए प्लास्टिड के बारे में समझिए, इसके तीन टाइप होते हैं। तीन टाइप। पहले टाइप के बारे में हम पढ़ें, पहला टाइप है क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट। इसका जो दूसरा टाइप है वो है क्रोमोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट। और जो इसका तीसरा टॉपिक है, टाइप है, वो है ल्यूकोप्लास्ट। ये तीन है। अब देखिए मैं आपको लिखवाऊंगा अभी कुछ चीज़ें, मगर ये जो बेसिक चीज़ें हैं इसको मैं लिखवा नहीं रहा हूँ आपकी कॉपी में, आप यहाँ से डायरेक्ट नोट कर लीजिएगा। प्लास्टिड में क्या है, क्लोरोप्लास्ट, इसमें क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। अब हम बात करें क्लोरोप्लास्ट की, तो ये ग्रीन कलर देता है, ग्रीन कलर। और इसके बारे में जो इसका पिगमेंट है उसके बारे में आपको पता है कि उसको हम क्या बोलते हैं, क्लोरोफिल बोलते हैं। ये आपने पढ़ा होगा, बहुत बार पढ़ा होगा। फोटोसिंथेसिस में इसका यूज होता है, फोटोसिंथेसिस में इसका यूज होता है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट है वो है क्रोमोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट ग्रीन कलर दे रहा है, वैसे ही जब हम बात करेंगे क्रोमोप्लास्ट की तो ये अलग-अलग कलर देता है। जैसे अगर बात करें ऑरेंज रेड की, ऑरेंज और रेड की, तो इसके लिए आपने सुना होगा कैरोटीन। और दूसरा जो एक हम बात कर सकते हैं वो येलो कलर की बात करेंगे, और येलो कलर कैसे मिलता है, जेंथोफिल से मिलता है। ये सारी बातें हम डिस्कस कर चुके हैं, जेंथोफिल से मिलता है। ये जो पिगमेंट है वो है जेंथोफिल। और ल्यूकोप्लास्ट का मतलब क्या है, कोई भी पिगमेंट प्रेजेंट नहीं होगा, मतलब इसका कोई कलर इंपार्ट करने में योगदान नहीं होगा, इसमें कोई भी कलर प्रेजेंट नहीं होगा। हम लिख सकते हैं नो पिगमेंट, तो आपने समझा कि प्लास्टिड में क्या होता है। प्लास्टिड तीन तरह के हैं, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और leucoplast. Leucoplast contains no pigment, chromoplast contains orange red that is carotene pigment, और येलो मतलब ज़ैंथोफिल। उसके बाद हम बात करें क्लोरोप्लास्ट की, तो ये आपको बहुत बेसिक बात है कि ग्रीन कलर जो होता है प्लांट्स का, जो पत्तियों का, वो क्यों होता है? क्योंकि उसमें एक पिगमेंट होता है जिसको हम क्लोरोफिल कहते हैं, और क्लोरोफिल का यूज कहाँ होता है? फोटोसिंथेसिस में होता है। ये सारी बातें बेसिक वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अब देखिए यहाँ पर समझिएगा, मैग्नीशियम का एटम जो है वो आपको मिलेगा कहाँ पे? क्लोरोफिल में। इसमें कौन सा एटम मिलेगा तो आप समझ सकते हैं मैग्नीशियम का एटम मिलेगा, ठीक है। दूसरी बात, ये जो कैरोटीन है, कैरोटीन पिगमेंट की जिसकी हमने बात की, कैरोटीन जिसकी वजह से ऑरेंज या रेड कलर मिल रहा है, ऑरेंज रेड कलर मिल रहा है, इस कैरोटीन की अगर हम बात करते हैं तो ये कैरोटीन जो है ये विटामिन ए, विटामिन ए में कन्वर्ट हो जाता है। कहाँ? जब कैरोटीन हमारे लीवर में जाएगा तो ये विटामिन ए में कन्वर्ट हो जाएगा। अब ये जो प्लास्टिड हैं इसके पास भी अपना डीएनए होता है जिसको हम कहते हैं पीडीएनए। तो अब तक हमने दो बातें सीखी कि एक होता है माइटोकॉन्ड्रिया का डीएनए जिसको हम माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए कहते हैं, और एक होता है प्लास्टिड का डीएनए जिसको हम पीडीएनए के नाम से जानते हैं। इतनी बात आपको प्लास्टिड में समझनी थी। अब हम जो बात करने वाले हैं अगले टॉपिक की, वो है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो चलिए हम बात करते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को हम लिखते हैं ई आर, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये सबसे पहली बात आपको समझनी है कि सिंगल मेम्ब्रेन होता है, सिंगल मेम्ब्रेन होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को हम दो भाग में बांटते हैं, एक को हम कहते हैं एस ई आर मतलब smooth endoplasmic reticulum, smooth E R, और एक को हम बोलते हैं आर ई आर मतलब रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। दोनों का अपना काम है। अब सबसे पहले हम एक एक करके समझते हैं कि स्मूथ ई आर क्या है और रफ ई आर क्या है। हम बात करते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की। देखिए एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मैं यहाँ पे बना के दिखाता हूं आपको। ये अगर सेल का स्ट्रक्चर हो गया, बीच में यहाँ पे न्यूक्लियस हो गया, तो यहाँ किनारे आपको मिलेगा ऐसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये आप देख सकते हैं, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये एक दूसरे से कनेक्टेड है, एक दूसरे से कनेक्टेड है। अब इसी में हम इसको कहेंगे S E R, smooth endoplasmic reticulum, और इसको हम कहेंगे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्यों कहेंगे? क्योंकि देखिए यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया कुछ ऐसे स्पाइक्स निकाल दिए। ये जो स्पाइक्स निकल रहे हैं ना, ये इसकी स्किन पे निकल रहे हैं, समझिएगा।
ये स्किन है, इस स्किन पे अगर ऐसे स्पाइक्स निकले हों तो ये रफ हो जाएगा। तो इसका जो सरफेस होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, वो रफ होता है। रफ का मतलब खुरदुरा होता है। अब ये जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का सरफेस आपने देखा, इससे फ़ायदा क्या है कि इसके ऊपर राइबोसोम होते हैं। क्या होंगे? राइबोसोम होंगे। तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाहर सरफेस पे कुछ स्पाइक्स निकले हैं और इन स्पाइक्स को मैंने नाम दिया, मैंने मतलब ये नाम है, और नाम क्या है? वो नाम है राइबोसोम। अब राइबोसोम का काम क्या होता है? तो राइबोसोम का जो काम होता है वो होता है प्रोटीन की सिंथेसिस। प्रोटीन की सिंथेसिस, ये प्रोटीन बनाएगा। तो एक बात आपको समझ में आई कि प्रोटीन कहाँ से बन रहा है, तो वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से बन रहा है और रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से बन रहा है। इतनी बात क्लियर है। अब ये जो प्रोटीन बन रहा है ये केवल सेल में तो नहीं रहना चाहिए, ये सेल से बाहर भी जाएगा, और सेल से बाहर ले जाने के लिए कौन काम आएगा? तो गोल्जी बॉडीज काम आएंगी। गोल्जी बॉडीज। अब गोल्जी बॉडीज जो हैं ये प्रोटीन का स्टोरेज करती हैं, प्रोटीन का मॉडिफिकेशन करती है और साथ ही साथ ये प्रोटीन को डिलीवर करती है, डिलीवर करती है। तो जो प्रोटीन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने राइबोसोम की सहायता से बनाया, उस प्रोटीन को हर एक पार्ट तक पहुंचाने की जिम्मेदारी, उसको पैक करने की जिम्मेदारी, उसको मॉडिफाई करने की जिम्मेदारी किसकी है? तो वो जिम्मेदारी है गोल्जी बॉडीज की। आप समझिए कि मॉडिफिकेशन का मतलब क्या हुआ। ये जो प्रोटीन बना है इसको मॉडिफाई किया, तो मॉडिफिकेशन का मतलब क्या है? तो देखिए, हमारे नाखून भी प्रोटीन के बने हुए हैं, हमारे बाल भी प्रोटीन के बने हुए हैं और बाकी सारी चीज़ें भी प्रोटीन की बनी हुई हैं। प्रोटीन से ही हमारी बॉडी बनी हुई है, आप ये कह सकते हैं। अब ये हर एक पार्ट जो है, जैसे हमारे बाल का स्ट्रक्चर कुछ और है, हमारे नाखून का स्ट्रक्चर कुछ और है, हमारे स्किन का स्ट्रक्चर कुछ और है। ये जो स्ट्रक्चरल डिफरेंस आपको दिखाई दे रहा है ये केवल और केवल प्रोटीन की वजह से दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि प्रोटीन जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने बनाया है इसको किसी न किसी ने चेंज किया है, अल्टर किया है, इसमें डिफरेंस क्रिएट किया है। और ये डिफरेंस किसने क्रिएट किया है? इसी गोल्जी बॉडीज़ ने किया है। क्योंकि गोल्जी काय जो है, गोल्जी बॉडी जो है, इसका काम होता है modification, packaging and delivery of protein to other parts of the body. Clear हो गई इतनी बात? अब ये कुछ बेसिक बातें थी जो आपको बताना था। अब हम एक और टॉपिक बात करते हैं, लाइसोसोम क्या है। ये सब पहले डिस्कस्ड है लेकिन इतने डीप में डिस्कस नहीं है, तो एक बार उस वीडियो को जरूर देखिएगा।
लाइसोसोम्स की बात करते हैं। लाइसोसोम्स को जनरली हम कहते हैं सुसाइड बैग। सुसाइड बैग का मतलब क्या है? सुसाइड बैग का मतलब है आत्महत्या की थैली। अब क्या है कि लाइसोसोम, आप समझिए कि अगर ये लाइसोसोम है तो इसके अंदर कुछ लिक्विड भरा होता है और इस लिक्विड को हम बोलते हैं हाइड्रोलिटिक एंजाइम। हाइड्रोलिटिक एंजाइम भरा होता है। इसका नाम आपको याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ समझिएगा कि हाइड्रोलिटिक एंजाइम है। आप किसी केस में अगर ये बैग फट गया तो इस बैग से ये लिक्विड क्या होगा, बाहर आएगा। और आप याद करिए कि ये एक सेल का स्ट्रक्चर है और इस सेल में साइटोप्लाज्म में बहुत सारे ऑर्गन्स हैं और इसी में एक है सुसाइड बैग। ये फटा और इसका लिक्विड आके साइटोप्लाज्म में मिल गया तो ये क्या करेगा, जहर बन जाएगा और जितने भी ऑर्गेनेल हैं उनको क्या करेगा, समाप्त कर देगा। समझ में आ रही है बात? अब यहाँ पर ये जो लाइसोसोम है, जो सुसाइड बैग है, ये वास्तव में सुसाइड बैग है नहीं, इसको हमने नाम दिया सुसाइड बैग, मगर इसका जो काम है वो बहुत इंपॉर्टेंट काम है। ये जरूर सेल्स को मारता है, मगर उन सेल्स को मारता है जो सेल डैमेज हो चुके हों और रिपेयर न हो सकते हों। जो सेल्स मरने वाले हों उनको समाप्त कर देगा। अगर मरे हुए सेल्स हैं, डेड सेल्स हैं, तो डेड सेल्स को पचा जाना है। पचाने का मतलब है डाइजेस्ट कर जाना। तो जो डाइजेशन हो रहा है या जो आ, सेल्स खराब हो चुके हैं उनको समाप्त किया जा रहा है, ये और कोई नहीं कर रहा है बल्कि लाइसोसोम्स कर रहे हैं। तो लाइसोसोम्स वास्तव में काम अच्छा कर रहे हैं, मगर इनका नाम खराब हो गया। इनको हमने कह दिया कि आत्महत्या की थैली है, सुसाइड बैग्स हैं, बट इनका काम क्या है? इनका काम है खराब सेल्स को मार देना। अगर खराब सेल्स को नहीं मारे तो वो कैंसर हो जाएगा। तो एक तरह से देखा जाए तो इनका काम अच्छा है, मगर इनको हमने नाम दे दिया सुसाइड बैग। एक तो बात यहाँ पे क्लियर हो गई आपकी। अब हम बात करते हैं राइबोसोम्स के बारे में। राइबोसोम्स क्या हैं इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। अभी तक हमने देखा कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जो स्पाइक्स निकले हुए थे उनको हमने कहा कि राइबोसोम है। और राइबोसोम्स जो हैं इनका काम होता है प्रोटीन की सिंथेसिस करना, प्रोटीन को बनाना। जब ये प्रोटीन को बना रहा है और प्रोटीन से हमारी बॉडी बनी हुई है तो ये तो सबसे इंपॉर्टेंट हो गया। राइबोसोम को भी हम दो भाग में बांट देते हैं, एक को हम कहते हैं सेवेंटी एस राइबोसोम और एक को हम कहते हैं एट्टी एस राइबोसोम। ये मैं बेसिक चीज़ बता रहा हूँ, इसलिए आपको थोड़ा सा इस क्लास में ऐसा भी लग सकता है कि ये सब क्या बताया जा रहा है, मगर इसकी ज़रूरत आपको पड़ेगी जब हम न्यूक्लियस पढ़ेंगे। Nucleus is the most important topic of this science and technology, specially biotechnology, क्योंकि बायोटेक के बारे में जब तक आप न्यूक्लियस, डीएनए, जीन को नहीं समझेंगे, बायोटेक में आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो बात करते हैं राइबोसोम की, सेवेंटी एस राइबोसोम और एटी एस राइबोसोम। अब ये दो अलग-अलग टाइप हैं, इनके बारे में कुछ बहुत ज़्यादा नहीं समझना है आपको, और अगर समझना होगा तो जो साइंस एंड साइंस का जो बेसिक वीडियो है बायो का, उसमें आप जाके देख सकते हैं। क्लियर है? अब राइबोसोम्स के बारे में एक दो पॉइंट जो आपको समझना है वो ये है कि राइबोसोम आरएनए प्लस प्रोटीन से बना होता है।
आरएनए प्लस प्रोटीन से बना होता है। इसको अगर हम कंबाइन कर दें तो हम कह सकते हैं कि राइबो न्यूक्लियो प्रोटीन से बना है, राइबो न्यूक्लियो प्रोटीन से बना है। तो राइबोसोम कैसे बना है? राइबो न्यूक्लियो प्रोटीन से बना है। उसके बाद हाइड्रोलिटिक एंजाइम किसमें होता है? तो लाइसोसोम्स में होता है। दोनों अलग बातें हैं। उसके बाद हम बात करते हैं थोड़ा सा सेवेंटी एस और एटी एस आपने समझ लिया। जैसे सेवेंटी एस की अगर हम बात करें तो ये उनमें मिलेगा जो ऑर्गन्स, जो सेल्स पूरी तरह से डेवलप नहीं हुए हों। जैसे अगर हम बात करें बैक्टीरिया की, तो बैक्टीरिया में जो राइबोसोम होगा वो सेवेंटी एस राइबोसोम होगा। हमारे में, आपके में जो राइबोसोम होगा वो एटी एस राइबोसोम होगा। तो चाहे आप बात करें बैक्टीरिया की, चाहे आप बात करें ब्लू ग्रीन एल्गी, एल्गी की, ब्लू ग्रीन एल्गी की बात करें, तो इन सब में जो आपको मिलेगा वो मिलेगा सेवेंटी एस राइबोसोम। सीधा सा समझिए, the cells which are not completely developed उनमें क्या मिलेगा? सेवेंटी एस राइबोसोम। और कंप्लीटली डेवलप्ड सेल्स में क्या मिलेगा? Eighty S ribosome. Eukaryotic, prokaryotic आपका होमवर्क है, इसके बारे में एक बार पढ़ लीजिएगा, वीडियो में मैंने बताया है जो बेसिक वीडियो था। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं सेंट्रोसोम की। सेंट्रोसोम क्या होता है? सेंट्रोसोम तो ये भी एक सेल ऑर्गेनेल है। सेंट्रोसोम दो सेंट्रियोल्स से मिलकर बना होता है। आप समझिए कि जब सेंट्रियोल्स को मिला देते हैं तो ये सेंट्रोसोम बनता है। ये सेंट्रोसोम कैसे बना है? तो ये भी एक प्रोटीन से बना है जिसको हम बोलते हैं ट्यूबुलिन प्रोटीन। ट्यूबुलिन प्रोटीन से क्या बना है? सेंट्रोसोम्स बना है। अब देखिए इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करूंगा क्योंकि अगला जो टॉपिक है हमारा वो है न्यूक्लियस। और ये सारी चीज़ें तो मैंने सिर्फ और सिर्फ एक तरह से समझिए कि रिवीजन के रूप में बता दिया, क्योंकि ये हम डिस्कस कर चुके हैं डिटेल में जब हमने बायोलॉजी पढ़ी थी। और बायोलॉजी का जो पहला वीडियो है सेल्स का, वो आप देखिएगा। बायोटेक पढ़ने के लिए जो कि हमारे सिलेबस का पार्ट है, हमें जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ पढ़नी है वो पढ़ना है न्यूक्लियस के बारे में। इस न्यूक्लियस में डीएनए मिलेगा, इस डीएनए में जीन्स मिलेंगे और इस जीन्स से ही हमें आगे बढ़ना है कि जीन में कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे, जीन में कुछ चेंजेस करेंगे, फिर वहाँ से शुरू होगा बायोटेक्नोलॉजी। अभी तक ये बायोलॉजी का एक सेगमेंट था जिसमें कि कुछ बेसिक बातें मैंने आपको बताई। हालांकि इसका वीडियो पहले से भी है, फिर भी इसको देखिए, और जो मैं पिन करूंगा, जो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दूंगा, उसको ज़रूर देखिएगा। और पूरा का पूरा SCIENCE AND TECHNOLOGY का सेगमेंट 25 वीडियो में लगभग हम कवर करेंगे और ये वीडियोस रेगुलर बेसिस पे कोशिश रहेगी कि आपके पास लेकर आया जाए। और ख़ास तौर पे जो मेंस के जो सिलेबस में आप टॉपिक्स देख रहे हैं, चाहे वो नैनो टेक्नोलॉजी हो, बायोटेक्नोलॉजी हो, स्पेस हो या फिर आई आईसीटी हो, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी हो, या फिर आईपीआर के बारे में बात करनी हो, इंडिया के SCIENCE AND TECHNOLOGY पॉलिसी के बारे में बात करनी हो, या एवरीडे लाइफ में इसके एप्लीकेशंस क्या हैं इसकी बात करनी हो, सब कुछ डिस्कस होगा। बस धैर्य से आराम से देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका ये वीडियो देखने के लिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, उससे भी जुड़िए। बहुत बहुत धन्यवाद।